न्यूज आर्टिकल से खबर निकल के आ रही है कि शिक्षकों का नहीं मिला थंब इंप्रेशन। बहुत सारे इस, मतलब आप बोल सकते हैं डिस्ट्रिक्ट में ये प्रॉब्लम देखने को मिल रही है। आइए इस आर्टिकल, इस खबर को, इस न्यूज़ को पढ़ते हैं और जानते हैं कि क्या रीज़न है। जिले के 463 यानी कि चार शिक्षकों का नहीं मिला थंब इंप्रेशन। मुजफ्फरपुर जिले के फोर चार सौ तिरसठ शिक्षकों का थंब इंप्रेशन नहीं मिला है। बारह दिन की जांच का यह आंकड़ा है। सूची में नाम होने के बाद भी कई संदिग्ध के फोटो का मिलान नहीं हुआ है। चार जनवरी से अब तक बीस पैंसठ शिक्षक जांच में सही मिले हैं। अट्ठाईस शिक्षक बुलाने के बाद भी जांच कैंप में उपस्थित नहीं हुए। BPSC पहले चरण के नियुक्त शिक्षकों का थंब इंप्रेशन कराया जा रहा है। थंब इंप्रेशन में कई शिक्षक अनोखा तरीका भी अपना रहे हैं। जिन शिक्षकों का थंब इंप्रेशन नहीं मिल रहा है वे क्रीम लगाकर फिर आ रहे हैं तो उनके थंब का मिलान भी हो जा रहा है। जांच में लगे कर्मियों ने कहा कि ठंड में थंब में थोड़ी सिकुड़न आ जा रही है। यहाँ देख सकते हैं फोटोज़ भी दिए गए हैं। शिक्षक थंब इंप्रेशन करा रहे हैं। जिला स्कूल स्थित शिक्षा भवन में बुधवार को थंब इंप्रेशन करा करवाने पहुंचे नवनियुक्त शिक्षक। <clears throat> देख सकते हैं आप। तो ये स्थिति आ रही है, कोई वैसलीन लगा रहा है, कोई बोरो प्लस, कोई वैस आप बोल सकते हैं बोरोलिन। इस तरह से आप देखें, यहाँ लिखा भी गया है कि वो क्रीम लगा कर आ रहे हैं तो थंब इंप्रेशन का मिलान हो जा रहा है। किसी किसी का नहीं पकड़ पा रहा है ठंड के कारण। तो ऐसा मतलब देखने को स्थिति मिल रही है। आपकी इसमें क्या राय है? आपका थंब इंप्रेशन मिला या नहीं? आपका मतलब वेरिफिकेशन हुआ या नहीं? ज़रूर comment सेक्शन में बताइए। आप किस ज़िला से इस वीडियो को देख रहे हैं comment सेक्शन में ज़रूर बताइए। वीडियो को लाइक करना ना भूलें, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए दोस्तों, क्योंकि इस चैनल पे इस तरह की इंपॉर्टेंट जानकारी मैं आप लोगों को वीडियो के माध्यम से देते रहता हूं। इस न्यूज़ को और इस चैनल को अधिक से अधिक अधिक से अधिक शेयर करना ना भूलें।